आप उड़ानों में पेशाब करने की घटना जैसी समस्याओं के बारे में जानते हैं, जहां एक आदमी भाग गया था और फिर उसे गिरफ्तार कर लिया था। यात्रियों के बीच मारपीट हुई थी। फिर और एक पेशाब करने की घटना हुई थी जिसमें आरोपी ने माफ़ी मांगने के बाद उसे माफ़ कर दिया गया था। एक अन्य घटना में एयर होस्टेस और एक यात्री के बीच कहासुनी हो गई थी। हाल ही में इन चार घटनाओं के बाद एक और घटना सामने आई है, जिसमें खतरनाक लड़ाई हुई। आश्चर्यजनक। ये घटना विमान बांग्लादेश एयरलाइन में हुई। इस घटना का एक यात्री ने Video बना लिया। बिना शर्ट का एक व्यक्ति और आगे की सीट पर बैठे एक अन्य यात्री के बीच झगड़ा हो गया। हिंसक मारपीट को एक सहयात्री ने मोबाइल पर कैद कर लिया। यहाँ तक कि मारपीट का ऑडियो भी साफ तौर पर रिकॉर्ड हो गया। पीछे की सीट पर बैठा शख्स उन्हें अलग करता नजर आ रहा था। बैठे यात्री ने बिना शर्ट वाले आदमी को थप्पड़ मारा, जिससे वह और अधिक क्रोधित हो गया और और भी खतरनाक तरीके से लड़ने लगा। कोट पहने दो लोगों ने उन्हें छुड़ाने की कोशिश की। बिना शर्ट वाला यात्री मारपीट करते हुए रोता हुआ भी दिखाई दिया। ये Video Viral हो गया। उड़ान की इस घटना के रूट, तारीख और समय की पुष्टि नहीं हो सकी है। Video ही Viral हो गया है। बार बार होने वाली इन घटनाओं से कई लोग स्तब्ध रह गए। एक यूजर ने कमेंट किया, आजकल शिक्षित व्यक्ति दुर्व्यवहार कर रहे हैं और अनियंत्रित हो रहे हैं। पढ़े लिखे और अनपढ़ में कोई फर्क नहीं रहा। उड़ान में कोई मानक नहीं बचा है। उड़ानों में झगड़े बढ़ रहे हैं और लोग लड़ रहे हैं, जैसे वे सड़कों या ट्रेनों में करते हैं। हे भगवान! एक अन्य यूजर ने कमेंट की, जब प्लेन उड़ान भरता है और लड़ाई होती है तो Flight को लौट आना चाहिए और यात्री को उतार देना चाहिए। यदि लड़ाई हवा में होती है तो एयरलाइन को यात्री को उतारने के लिए निकटतम हवाई अड्डे पर उतरना चाहिए। ये थे कुछ मजाकिया कमेंट। इसी बीच एक यूजर ने दावा किया कि वह शख्स रो रहा था और बस अपनी शर्ट वापस करने के लिए कह रहा था। अलग अलग विचारों वाले कमेंट्स थे। मुझे लगता है कि भविष्य में उड़ान में और खतरनाक हो सकती है और लोग विमान को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। क्या आप भी ऐसा ही महसूस करते हैं? हमें कमेंट्स में बताइए।